हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? अच्छे हैं, अच्छे बने रहिए। दोस्तों Sure Cricket Prediction में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ आईपीएल में पैसे कैसे कमाएं विथ वेरी लो रिस्क के साथ। बस आपको जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ उसको आपको फॉलो करना है। इस बात का श्योरिटी है कि डेली अर्न 10 से 1 लाख आप कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, इस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और साथ में आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों Telegram channel पे हम आपको फुल अपडेट के साथ एंट्री एग्जिट करवाते हैं और वो भी फ्री में। तो बिना देर किए आप Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए। यदि आप टेलीग्राम ज्वाइन कर नहीं कर पा रहे लिंक से तो आप सर्च भी कर सकते हैं, at the rate sure cricket prediction one के नाम से भी आप सर्च कर सकते हैं, या फिर कमेंट बॉक्स में आप अपना नंबर दीजिए, हम आपको ऐड कर लेंगे। तो जी के दोस्तों साथ बिना स्किप किए आपको फुल वीडियो देखना है।
तो देखिए दोस्तों, हमारा जो सबसे फर्स्ट नंबर का जो पॉइंट है वो है सेट your mindset. देखिए दोस्तों, मैंने इसे नंबर एक पर इसलिए रखा है, मान लीजिए यदि आप कोई सी भी लीग करते हैं, आईपीएल हो गया, सीपीएल हो गया, या कोई सी भी लीग करते हैं, या फिर कोई बिजनेस भी करते हैं, तो यदि आपका माइंडसेट नहीं है तो आप किसी भी बिजनेस में या किसी भी लीग में क्रिकेट में आप प्रॉफिट लेके उठ ही नहीं सकते हो। क्यों नहीं उठ सकते हो? देखिए मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूँ। मान लीजिए यदि आप कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो सबसे पहले आप क्या करते हो, आपका माइंडसेट करते हो कि इतनी पूंजी है मेरे पास, इतना आ, मतलब इतना अगर नुकसान हुआ तो मैं इस बिजनेस को बंद कर दूंगा। ये सारी चीज़ें आप बिजनेस स्टार्ट करने से पहले आप योजना बनाते हो। तो देखिए दोस्तों, आपको आईपीएल में भी सेम ऐसा ही करना है। क्या करना है आपको, पूरी आपको पूरा मतलब आपकी एक जो लिमिट है उस लिमिट से अगर आप मान लीजिए उस लिमिट से अगर आपको ज़्यादा लॉस हो गया है तो आपको उधार करके या कर्जा करके आपको सबसे पहले तो मैच नहीं करना है। आपको सबसे पहले आपकी एक लिमिट तय करना है कि आपको पर मैच में आ, कितनी लिमिट से खेलना है। दूसरी चीज़ दोस्तों कि आपको ऐसा नहीं है कि कोई सा भी मैच, कोई सा भी मैच आया, फर्स्ट मैच आया तो उस पर सारे के सारे पैसे लगा दिए। आपको लगा कि यार ये टीम तो बहुत पक्की है, इस पर सारे पैसे लगा दो, वो मान लो कल से वो हार गई तो इतने सारे लीग में मैचेस उसमें क्या करोगे आप। तो इसलिए कह रहा हूँ आपका माइंडसेट करो। सबसे पहले आप कॉपी पेन लेकर बैठो। आईपीएल में बहुत सारे मैचेस होते हैं, पर मैच में एक फिक्स रखो कि इतना, आ, इतने मैच में मतलब इस मैच में मेरे को इतना करना है, इससे ज़्यादा आपको लालच नहीं करना है, चाहे आप हारो चाहे आप जीतो। आपको आपका माइंडसेट रखना है, आपको आपका इतना माइंडसेट रखना है, आपको एक टारगेट लेकर चलिए। जैसे मान लीजिए आपको टारगेट है आपका कि आपको आईपीएल से 1 लाख रुपए कमाना है, 2 लाख रुपए कमाना है, तो वो टारगेट आप लिख के रखो। दूसरी चीज़, आप हर मैच में मतलब एक आप लिमिट सेट करो, मतलब आपको इस लिमिट से खेलना है, उससे ज़्यादा नहीं खेलना है, प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो। अगर आपका माइंडसेट नहीं होगा तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। इसलिए अब आपका मैच स्टार्ट होने से पहले आपका माइंडसेट रखो। दूसरी चीज़, कि अगर आप मैच कर रहे हो तो उसे फुल टाइम दो। ऐसा नहीं है कि आपने देखा ये कर दिया उसके बाद मोबाइल बंद, मैच बंद। अगर आप कुछ भी बिजनेस करते हो या फिर आप कुछ भी ट्रेडिंग वगैरह क्रिकेट में करते हो तो आपको फुल टाइम देना ही पड़ेगा। देखिए दोस्तों, जब तक आप फुल टाइम नहीं दोगे ना तो आपको मैच समझ में आएगा ना प्रॉफिट लेके उठ पाओगे। ये तो एक तरीके का जुआ हो जाएगा अगर आप कुछ भी बीच में लगा के छोड़ देते हो हार जीत पे डायरेक्ट। दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपका माइंडसेट करके बिल्कुल एक्यूरेट ट्रेडिंग के साथ पूरे मैच को आपको करना होगा। ऐसा नहीं कि बीच में कुछ भी लगाया और ये ऐसा हो गया वैसा हो गया, आपको बिल्कुल आपका माइंडसेट रखना होगा। तो देखिए दोस्तों, हमारा जो सेकंड नंबर का पॉइंट है, use limit always part wise, how to use. देखिए दोस्तों, इस पॉइंट को, ये जो पॉइंट है, मैंने फर्स्ट, जो फर्स्ट पॉइंट था उसमें इसके बारे में थोड़ा बहुत बताया था, लेकिन इसमें मैं पूरा फुल डिटेल्स के साथ में आपको बताऊंगा कि आपको आपकी लिमिट कैसे पार्ट वाइज यूज़ करना है। लेकिन उससे पहले अगर आप आपकी लिमिट फुल यूज़ करते हो, मतलब जैसे मान लीजिए कोई मैच चल रहा है और आपकी लिमिट मान लीजिए टेन थाउजेंड है और आपने मान लीजिए टेन थाउजेंड लगा दिया आपकी टीम पर, और मान लीजिए आपकी टीम ऐसा के ऐसा मैच हार गई, स्ट्रेट मैच हो गया वो, और आपकी टीम हार गई, तो आपको सीधे सीधे दस हज़ार रुपये का लॉस होगा। लेकिन अगर आप आपकी लिमिट को पार्ट वाइज यूज़ करोगे तो आपको देखिए दोस्तों, मान लीजिए कोई मैच आप हार भी रहे हो तो उसमें इतना लॉस नहीं होगा। तो दोस्तों कैसे आपको लिमिट को पार्ट वाइज यूज़ करना है बिल्कुल आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, फॉर एग्जांपल आपकी लिमिट मान लीजिए टेन थाउजेंड पर मैच है, तो आपको क्या करना है, भले आपकी लिमिट टेन थाउजेंड हो, ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो, आपकी जो भी लिमिट रहती है उसमें आपको फाइव का डिवाइड करना है। देखिए दोस्तों, मान लीजिए आपकी लिमिट टेन थाउजेंड है तो टेन थाउजेंड में आपको फाइव का डिवाइड करना है, तो कितना हो जाएगा टू थाउजेंड। मतलब क्या करना है, ये जो टू थाउजेंड है इसे आपको पाँच पार्ट में डिवाइड कर लेना है। टू थाउजेंड को पाँच पार्ट में डिवाइड करोगे तो टेन थाउजेंड ही होंगे। अब आपको एंट्री कैसे लेना है, मान लीजिए चेन्नई और मुंबई का मैच है तो आपको चेन्नई को जिताना है, तो मान लीजिए आपके आपको सबसे पहले आपकी जो चेन्नई की टीम है वो मान लीजिए नाइन नब्बे पैसे पे आई, ठीक है, नब्बे पैसे पे आई, तो आपको सबसे पहले फर्स्ट, फर्स्ट लिमिट यूज़ करना है टू थाउजेंड। फिर उसके बाद अगर एटी पैसे पे आती है तो आपको फिर टू थाउजेंड यूज़ करना है। फिर उसके बाद सेवेंटी पैसे पे आती है तो फिर टू थाउजेंड, ऐसे करके आपको जब भी आपको लगे आपकी लिमिट ऐसे उसको टुकड़ों में बांट लीजिएगा फाइव से डिवाइड करके, और उसको जब जब रेट कम मिलता रहे आपको उसको यूज़ करना है। अब दोस्तों मान लीजिए अब आपको ऐसा लग रहा है आपने दो बार लिमिट यूज़ करी, उसके बाद आपको लग रहा है कि नहीं अब टीम नहीं जीत सकती है, या आपको लग रहा है डाउट कि आपकी टीम हार सकती है, तो आप वहाँ पे दो आपकी जो लिमिट है आप पार्ट वाइज में यूज़ कर रहे हो तो उसे दो बार यूज़ करके आप छोड़ सकते हो। मान लीजिए आपकी लिमिट टेन थाउजेंड है, आपने उसको दो बार यूज़ करा, टू और टू फोर थाउजेंड, और मान लीजिए अब आपको लग रहा है कि नहीं आपकी टीम हार सकती है या हार गई, तो आप सीधे सीधे आपके छः हज़ार रुपये बचा सकते हो। मतलब लिमिट को पार्ट वाइज यूज़ करने का बहुत फ़ायदा मिलता है। मान लीजिए कल से आप कोई टीम अस्सी पैसे नब्बे पैसे पे लगा रहे हो, और मान लीजिए वही टीम अगर दस पैसे बीस पैसे पे आ गई और आपने मान लीजिए आपकी बची हुई लिमिट भी वहाँ लगा दी और वो अगर मैच जीत गई तो आपको बहुत प्रॉफिट होगा। तो लिमिट को पार्ट वाइज यूज़ करने का दोस्तों यही फ़ायदा रहता है। मतलब आपको एक तरीके से मैं आपको एक पर्सनल चीज़ बताता हूँ, पर्सनल एक्सपीरियंस। दोस्तों अगर आपको आईपीएल से या किसी भी लीग से अगर पैसा कमाना है ना, तो आपको सटोरियों की तरह नहीं सोचना होगा, आपको बिल्कुल एक बिजनेस की तरह सोचना होगा। बिजनेस की तरह कैसे, कि देखिए दोस्तों, आपको कोई सा भी मैच हो उसमें ट्रेडिंग करना है और ट्रेडिंग में भी आपको आपकी जो लिमिट है पार्ट वाइज यूज़ करना है। जितनी आपकी टीम नीचे मिलती जाए उतनी आपकी जो लिमिट आपने पार्ट वाइज यूज़ करी है उसको यूज़ करना है। ऐसा नहीं कि सारे पैसे एक साथ लगा दिए, आपको सटोरिया नहीं बनना है, आपको बिल्कुल एक प्रोफेशनल पंटर बनना है। और प्रोफेशनल पंटर दोस्तों बनने के लिए आपको आपकी लिमिट पार्ट वाइज यूज़ करना ही होगी। और दोस्तों अगर इससे भी ज़्यादा अगर आपको डिटेल्स में जानना है तो आप Telegram channel ज्वाइन करके वहाँ पर्सनल मैसेज करो, मैं आपको पूरा डिटेल्स में समझा दूंगा। तो देखिए दोस्तों, हमारा जो सेकंड नंबर का पॉइंट है, join only one Telegram channel, they have free. ये दोस्तों इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप नए पंटर हो, पुराने पंटर लोग तो जानते हैं क्योंकि वो सारे मेरे चैनल में ऐड है, लेकिन जो नए पंटर लोग हैं वो क्या करते हैं, दूसरे चैनलों में ऐड हो जाते हैं टेलीग्राम के, जो पेड वाले रहते हैं। देखिए दोस्तों, पेड वाले चैनल, पेड वाले चैनल क्या करते हैं, एक या दो मैच ओपन देते हैं, अगर उनका तुक्का लग गया तो फिर वो पेड पेड चालू कर देते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, देखिए दोस्तों, पेड में अगर उनको पता होता कि कौन सी टीम जीत रही है तो वो खुद पैसा लगा के उस टीम पे आ, पैसा कमा लेते, वो आपसे पेड नहीं मांगते। तो देखिए दोस्तों, जो चैनल फ्री है टेलीग्राम पे आप उसे ही ज्वाइन करो। और आप समझ गए होंगे कि मैं मेरे चैनल की बात कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों आप हमारा चैनल जाके देख लो, सारे मैच ट्रेडिंग के साथ करवाए हैं और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। दोस्तों अगर आप नए पंटर हो या प्रोफेशनल पंटर हो तो आपको सीखना है, अगर ट्रेडिंग वगैरह सीखना करना है तो आपके लिए हमारा बेस्ट चैनल है, क्योंकि एक हमारे Telegram channel ऐसा है क्रिकेट का जहाँ पर हमने पर्सनल मैसेज का ऑप्शन दे रखा है। वरना आप किसी भी चैनल में चले जाओ आपको पर्सनल मैसेज का ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि वो सारे पेड चैनल होते हैं। पेड चैनल वाले कभी भी पर्सनल मैसेज का ऑप्शन नहीं रखते हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ऐसे चैनल में ऐड हो जो फ्री हो। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, बहुत कम चैनल ऐसे मिलेंगे जो फ्री रहते हैं, क्योंकि सब कमाने के लिए बैठे हैं। दोस्तों हमारे एक ऐसा चैनल है, क्योंकि हमारा यूट्यूब वीडियो है, और जिसका यूट्यूब वीडियो रहता है वो पेड में काम कभी भी नहीं करता है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारा प्लीज़ Telegram channel ज्वाइन कर लो, जिसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो दोस्तों हमारा जो फोर्थ नंबर का पॉइंट है, avoid paid and profit sharing work. देखिए दोस्तों, ये उन पंटर, ये उन नए पंटर्स के लिए, पुराने पंटर लोग तो मेरे हिसाब से जानते होंगे पेड और प्रॉफिट शेयरिंग वर्क का, लेकिन जो नए पंटर लोग रहते हैं वो क्या करते हैं, जो नए पंटर लोग आते हैं सबसे पहले उनके मन में एक ही लालच रहता है कि कम पैसे में ज़्यादा पैसे कमाना या कम टाइम में ज़्यादा पैसे कमाना। इसके लिए वो दो चीज़ें अपनाते हैं, या तो वो पेड में जुड़ जाते हैं या प्रो, प्रॉफिट शेयरिंग वर्क में जुड़ जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं पेड होता क्या है। मान लीजिए आप किसी भी Telegram channel में ज्वाइन होते हैं जो पेड वाला है। देखिए दोस्तों हमारा चैनल तो फ्री है, मैं हमारे चैनल की बात नहीं कर रहा हूँ। जो दूसरे लोग रहते हैं पेड वाले, वो क्या करते हैं, मान लीजिए कोई सा भी चैनल रहता है तो उसमें क्या करते हैं, उन्होंने एक या दो मैच ओपन दिया, उसके बाद वो आपको पेड निकाल देते हैं, पेड डिटेल्स, मतलब एक मैच के तीन हज़ार, चार हज़ार जितने भी उनको लेना होते हैं वो लेते हैं, फिर वो पेड में काम करवाते हैं। अब दोस्तों एक सिंपल सा एक मतलब एक उदाहरण दे के समझाऊंगा मैं कि अगर पेड में किसी को पता होता कौन सी टीम जीत रही है तो व्यक्ति खुद ही अमीर बन जाता लगाकर, वो दूसरों से पेड नहीं लेता। तो दोस्तों जो नए पंटर लोग हैं मैं कह रहा हूँ उसे आप अवॉइड करो पेड को। और दूसरा प्रॉफिट शेयरिंग वर्क, ये क्या होता है, कोई भी अपना जो, कोई भी पर्सन रहता है वो अपनी आईडी दूसरे को दे देता है किसी को खेलने के लिए, लेकिन उससे पहले उनको सिक्योरिटी के तौर पे दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार ऐसे रुपये जमा कराने होते हैं। तो दोस्तों मैं कह रहा हूँ ये भी सबसे खतरनाक चीज़ है प्रॉफिट शेयरिंग वर्क। इन दोनों से आपको दूर रहना है। अगर आपको पैसा कमाना है तो खुद खेलो माइंड से, खुद सेल्फ डिपेंड बनो, अपने माइंड से टीम निकालो, क्योंकि किसी को पता नहीं होता है कौन सी टीम जीत रही है कौन सी टीम नहीं जीत रही है। ये जो भी चलता है प्रेडिक्शन से चलता है। लेकिन आप Telegram channel में जाओगे तो आपको बोलेंगे यहाँ से फिक्सिंग है, यहाँ से वो है, यहाँ से वो है, तो इसमें आप फंस जाओगे और आपका पैसा उलझ जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे फ्री Telegram channel में ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि वहाँ पे हमारी 90% एक्यूरेसी है और आपको बहुत हेल्प मिलेगी ट्रेडिंग में भी और मैच करने में भी। तो दोस्तों अगला सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है pitch report, weather report, player information, chase, defend, all about this. देखिए दोस्तों ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप आईपीएल मैच करते हो, आप जीत हार पे करोगे तो उसके लिए भी आपको ट्रेडिंग वगैरह करनी होगी। तो लेकिन ट्रेडिंग वगैरह करने से भी पहले अगर आप मैच स्टार्ट होने से पहले अगर आप pitch report, weather report, player information, chase, defend, उस ग्राउंड का क्या होगा, ये सारी चीज़ों की अगर आप इन्फॉर्मेशन निकालो तो आपको 50 से 60% चांसेस होता है कि आपकी जो आप जो निकालते हो उस आधार पे आपको जो लगता है वो 60 से 70% सही होता है। तो दोस्तों कोई सा भी मैच स्टार्ट हो उससे पहले आप pitch report, weather report, player information, chase, defend, क्या उसका एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर हो सकता है, क्या उसका एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर हो सकता है, चेस करने वाली टीम उस ग्राउंड पे कितने मैचेस जीती है, उसके बाद कितने मैच डिफेंड हुए हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों के जो टीमें खेल रही है उनका आपस में रिकॉर्ड कैसा है, उनका प्लेयर का रिसेंट फॉर्म कैसा है। अगर ये सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन आप निकाल लेते हो तो आपको 70 से 60% आपको पता चल जाता है कि कौन सी टीम जीत सकती है। देखिए दोस्तों अगर आपको प्रेडिक्शन निकालना नहीं आती है तो मैंने एक वीडियो बनाया था कि आप आईपीएल मैच की प्रेडिक्शन खुद कैसे निकालें, वो मैंने वीडियो अपलोड करा है, मैंने लिंक वगैरह नहीं दिए, लेकिन आप जाके चेक कर लीजिएगा मेरे वीडियोस में आपको मिल जाएगा कि आईपीएल में आईपीएल मैचों की प्रेडिक्शन खुद कैसे निकाले, वहाँ आपको वो, उस वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। तो दोस्तों कोई सा भी मैच स्टार्ट करने से पहले अगर आप इन सारी चीज़ों की अगर इन्फॉर्मेशन निकाल लेते हो तो आपको बहुत चांसेस रहता है कि आपको पता चल जाता है कौन सी टीम जीत रही है कौन सी टीम हार रही है। तो दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि ये कहाँ मिलेगा, तो दोस्तों क्रिक बस हो गया, याहू क्रिकेट हो गया, ऐसी बहुत सारी साइट रहती है यहाँ पे टॉस के बाद ये सारी चीज़ें बता देते हैं कि पिच रिपोर्ट क्या होगी, वहाँ पे उनका क्या स्कोर है, average first inning score, second inning score, player information, ये सारी चीज़ें वो खुद बता देते हैं। क्रिक बस वाले, याहू क्रिकेट वाले, बहुत सारे ऐप ऐसे हैं जो बता देते हैं। तो दोस्तों मैच स्टार्ट होने से पहले इन चीज़ों पे भी अगर आप फोकस करोगे, अगर इसे एक बिजनेस के रूप में लोगे और अगर आप इस पर अच्छा फोकस करोगे, इन चीज़ों को अगर अच्छी तरीके से प्रेडिक्ट करोगे, तो दोस्तों मैं आपसे उम्मीद से कह रहा हूँ कि आप कभी भी लॉस में नहीं उठोगे। दोस्तों अगर आपको इतना टाइम नहीं है कि आप ये सारी चीज़ें देखो, या आप जॉब वाले व्यक्ति हो या बिजनेस वाले व्यक्ति हो या आप स्टूडेंट वगैरह हो, तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप Telegram channel ज्वाइन कर लो, क्योंकि ये सारी चीज़ें जितनी भी हमने बताई इस पॉइंट में, ये सारी चीज़ें हम बहुत सारा एनालिसिस करने के बाद ही आपको टीम बताते हैं, ऐसे तुक्का वक्का हम नहीं मारते हैं। तो इससे बहुत हेल्प रहती है। नाइन्टी परसेंट चांसेस रहते हैं कि हमारी टीम सही निकलती है। जाके आप टेलीग्राम पे चेक कर लीजिएगा, सारे मैचेस वहाँ पे हमने करवा रखे हैं ट्रेडिंग के साथ। टेन परसेंट मैचेस की बात करूँ तो मैं देखिए दोस्तों मैच है कुछ ऊपर नीचे हो जाता है, तो ऐसा नहीं है कि हमारे सौ परसेंट मैचेस ही सही है, लेकिन ये है कि नाइन्टी परसेंट मैचेस आपको वहाँ पे सही मिलेंगे और आपको ट्रेडिंग में भी बहुत हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स मैंने बताए थे मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके कुछ भी डाउट्स है तो आप मुझे यूट्यूब पे कमेंट कीजिए या Telegram channel ज्वाइन करके वहाँ पे आप मुझे पर्सनल मैसेज कीजिए, मैं आपका हाथों हाथ रिप्लाई दूंगा। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप यूट्यूब और Telegram channel ज्वाइन कर ही लीजिए। धन्यवाद।